नमस्कार, मेरा नाम Dr. Yashu Saini है और मैं महात्मा गांधी अस्पताल में शिशु गुर्दा रोग विशेषज्ञ या पीडियाट्रिक नेफ्रोलॉजिस्ट के रूप में कार्य कर रहा हूँ। आज हम जानेंगे शिशु गुर्दा रोग या जिसे हम अंग्रेजी में पीडियाट्रिक नेफ्रोलॉजी स्पेशलिटी बोलते हैं, ये क्या है। पीडियाट्रिक नेफ्रोलॉजी या शिशु गुर्दा रोग एक नई स्पेशलिटी है जो सिर्फ बच्चों के लिए, जिसके अंदर बच्चे की उम्र जन्म से लेके 18 वर्ष तक के बच्चों के लिए अगर उनके कोई kidney की समस्या है तो उस समस्या का क्या निदान होगा, उसका कैसे इलाज किया जाएगा, वो सारी चीज़ें हम इस पीडियाट्रिक नेफ्रोलॉजी स्पेशलिटी में मरीज़ों को प्रदान करते हैं। मैं एक एक करके आपसे इसके बारे में चर्चा करूंगा। मुख्यतः शिशु गुर्दा रोग में हम बच्चों की kidney की बीमारियों को तीन हिस्सों में बांटते हैं। पहली वो बीमारियां जो kidney एवं यूरिनरी सिस्टम, kidney के नीचे वाले सिस्टम के जन्मजात विकारों के कारण होती है। दूसरा कैटेगरी जिसके अंदर जन्म के समय kidney और यूरिनरी सिस्टम बिल्कुल नॉर्मल है, पर बाद में जाकर के किसी इन्फेक्शन के कारण, किसी इम्यूनिटी की समस्या के कारण या और बाकी चीज़ों समस्याओं के कारण बीमारी उत्पन्न होती है। तीसरी कैटेगरी होती है kidney का फेल हो जाना। ये तीन मुख्यतः कैटेगरी हैं जिसके अंदर बच्चों में kidney की बीमारियां होती हैं और हम इनका निदान करके इनका इलाज मरीजों को प्रदान करते हैं। सबसे पहले आते हैं जन्मजात विकार। अगर हम डेटा देखें, हम लिटरेचर को सर्च करें तो हम ये पाएंगे कि जन्मजात विकार शरीर के किसी भी अंग में हो सकते हैं, परंतु kidney एवं यूरिनरी सिस्टम के जन्मजात विकारों का प्रतिशत बाकी अंगों के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा है। इसके अंदर kidney जहाँ पे होती है उसकी जगह बदल जाना, kidney से निकलने वाली ट्यूब जिनको हम यूरेटर बोलते हैं उनमें संकुचन या ढीलापन होना, उनका पेशाब की थैली में गलत जगह उनका अटैचमेंट होना, पेशाब की थैली की बनावट में गड़बड़ें होना, पेशाब की थैली में बाहर निकलने वाली जो ट्यूब होती है जिससे बच्चा पेशाब करता है, जिसको हम मेडिकल भाषा में यूरिथ्रा बोलते हैं, उसमें जन्मजात रुकावट होना, ये मुख्य समस्याएं हैं जो जन्मजात विकार kidney और यूरिनरी सिस्टम के होते हैं उनके अंदर आती हैं। दूसरी कैटेगरी के अंदर जैसा मैंने आपको बताया, वो बच्चों की kidney की बीमारियां जो जन्म के बाद बच्चों के अंदर उत्पन्न होती हैं। इसके अंदर दो मुख्य कारण होते हैं जिस वजह से किसी बच्चे की kidney पे असर आता है। पहला कारण, अगर बच्चे को किसी भी प्रकार का गंभीर इन्फेक्शन हो रहा है तो वो इन्फेक्शन शरीर के अलग अलग अंगों में फैलता है। उसके कारण बच्चे के ब्लड प्रेशर और बच्चे के खून बहने की गति में फ़र्क पड़ सकता है, जिसके कारण इनडायरेक्टली kidney के ऊपर असर आ सकता है, kidney का काम करना कम या बंद हो सकता है। दूसरी चीज़ होती है खुद kidney के डायरेक्ट इन्फेक्शन होना, जिसमें पेशाब की थैली का इन्फेक्शन, kidney के अंदर एब्सेस बनना, kidney के अंदर किसी भी बैक्टीरिया, किसी भी जीवाणु का इन्फेक्शन होना, चाहे वो फंगस हो चाहे वो बैक्टीरिया हो। तीसरी कैटेगरी जो बच्चों के अंदर kidney की बीमारियों की होती है वो होता है kidney का फेल हो जाना। ये सबसे गंभीर कैटेगरी ऑफ बीमारी में आता है, जिसमें माता पिता पूरी तरह परेशान, शॉक हो जाते हैं जब उनको पता चलता है कि उनके बच्चे की kidney फेल हो गई है। तो जब मैं ऐसे माता पिता परिजनों से बच्चे की स्थिति के बारे में बात करता हूं तो मैं सबसे पहले उनको ये जानकारी देता हूं कि kidney का फेल हो जाना के भी दो प्रकार होते हैं। एक जिसमें kidney टेम्पररी रूप से कुछ समय के लिए काम करना बंद कर देती है या कम कर देती है। ये वो स्थितियां होती हैं जिसमें अधिकतर परिस्थितियों के अंदर प्राइमरी kidney में कोई समस्या नहीं होती है, शरीर के किसी दूसरे अंग में किसी प्रकार की समस्या होना, खास तौर से उन बच्चों में जो बच्चे आईसीयू में किसी गंभीर बीमारी के कारण भर्ती हुए हैं और इनडायरेक्टली उनकी kidney के ऊपर असर आ गया है और वो kidney काम करना कम कर दिया है या बंद कर दिया है। हमारे देश के अंदर जो बच्चे आईसीयू में भर्ती होते हैं उनमें करीब 35 से 40% बच्चों में कम या ज़्यादा प्रकार का kidney फेलियर होता है, जिसको हम मेडिकल भाषा में एक्यूट kidney इंजरी या AKI नाम से जानते हैं। इसके लिए हमें बच्चों के दवाइयों में बदलाव करने पड़ते हैं, बच्चों को जो फ्लूइड चढ़ाए जाते हैं उसमें हमें बदलाव करने पड़ते हैं और कई बार हमें बच्चों का डायलिसिस भी करना पड़ता है। दूसरी कैटेगरी ऑफ जो kidney की फेलियर की होती है वो होती है परमानेंट kidney फेलियर। इसके अंदर kidney पूरी तरह से और परमानेंट काम करना बंद कर देती है। ये मुख्यतः दो कारणों की वजह से होता है। अगर जन्मजात विकार बहुत गंभीर है या फिर वो समय से उसको पकड़ा नहीं गया है और वो जन्म के बाद धीरे धीरे बढ़ गया है, तो बच्चा सीधा इमरजेंसी में पहुंचता है kidney फेलियर के लक्षणों को लेकर के।
तो जन्मजात विकारों के कारण होने वाले किडनी फेलियर एक अच्छा खासा प्रतिशत बनाते हैं बच्चों के अंदर परमानेंट किडनी फेलियर का। दूसरा कारण जो परमानेंट किडनी फेलियर का होता है वो होता है कि टेम्परेरी किडनी फेलियर या तो धीरे धीरे प्रोग्रेस करके परमानेंट में बदल गया है, या जब kidney फेलियर हुआ तो उस समय kidney को इतना मेजर डैमेज हुआ कि वो वापस नॉर्मल की तरफ ही नहीं आ पाई। इन दो सूरतों के अंदर kidney पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो जाती है और परमानेंटली काम करना बंद कर देती है। तो ये तो थे तीन मुख्य कैटेगरी जिसके अंदर बच्चों की kidney की बीमारियों को हम बांटते हैं। अब हम जब इलाज की बात करते हैं तो बच्चों की kidney की बीमारियां और वयस्कों की kidney की बीमारियों में काफ़ी फ़र्क होता है। वयस्कों में kidney की बीमारियां प्राइमरी kidney की बीमारियां नहीं होती हैं। मोटापा, बीपी की समस्या, शुगर की समस्या, इनके कारण kidney डैमेज होना मुख्य प्रतिशत बनाता है वयस्कों के अंदर kidney की बीमारियों का या किडनी फेलियर का। बच्चों के अंदर होने वाली बीमारियों में जन्मजात विकार एक मुख्य कारण होता है kidney की बीमारियों का। बच्चों के अंदर हाइपरटेंशन या ज़्यादा बीपी, शुगर, इन सब चीज़ों की वजह से kidney की बीमारियां होना या उनका फेल होने का प्रतिशत बहुत ही नाम मात्र का है। जब हम इलाज की बात करते हैं तो बीमारी के हिसाब से जो जांचें और जो दवाइयाँ उपलब्ध हैं उनके तहत हम बच्चों का इलाज करने की कोशिश करते हैं। मगर मैं आपको ये साझा करना चाहूँगा कि रूटीन जांचों और दवाइयों के अलावा बच्चों के अंदर डायलिसिस करना एक मुख्य इलाज का हिस्सा है, जो कि हर अस्पताल में या हर सेंटर पे उपलब्ध हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि इसके लिए बहुत ही टेक्निकल डिटेल्स और एक्सपर्टाइज होना ज़रूरी है। हम हमारे संस्थान के अंदर बच्चों के लिए जन्म से लेकर 18 साल की उम्र तक हर प्रकार के डायलिसिस की सुविधा प्रदान करते हैं। डायलिसिस मुख्यतः दो तरह के होते हैं, जिसके अंदर हम पेट में ट्यूब डाल के उसके द्वारा गंदगी की सफाई करते हैं, जिसको हम पेरिटोनियल डायलिसिस कहते हैं, और एक दूसरा तरह का डायलिसिस जिसमें हम खून की बड़ी नस में ट्यूब डाल के खून की सफाई करते हैं, जिसको हम हीमोडायलिसिस कहते हैं। हीमोडायलिसिस भी बेसिक से एडवांस्ड तरह के हीमोडायलिसिस होते हैं, जिसमें CRRT सबसे एडवांस तरह का हीमोडायलिसिस की पद्धति है, जो हम हमारे संस्थान में बच्चों को प्रदान करने में सक्षम हैं, नवजात से लेकर 18 वर्ष तक की उम्र में।
साथ ही साथ मैं आपसे एक और बात साझा करना चाहूँगा कि आजकल बच्चों के अंदर भी गुर्दा प्रत्यारोपण या kidney ट्रांसप्लांट की सुविधाएं उपलब्ध हैं और हमारे देश में उसके लिए एक्सपर्टीज़ अवेलेबल है, उपलब्ध है। बच्चों के गुर्दा प्रत्यारोपण के बारे में आम जन ने बहुत ज़्यादा नहीं सुना होगा क्योंकि ये बहुत ही सेलेक्टेड क्षेत्रों में, सेलेक्टेड सेंटर्स और हॉस्पिटल्स में उपलब्ध है। और हमें ये करने की ज़रूरत, गुर्दा प्रत्यारोपण की सलाह बच्चे के माता पिता को तब देनी पड़ती है जब बच्चे की kidney पूरी तरह से क्षतिग्रस्त होकर के डैमेज हो जाती है और वो डैमेज परमानेंट होता है, उसको हम किसी भी प्रकार की दवा से वापस नहीं ला सकते हैं। ऐसी परिस्थिति के अंदर कोई भी बच्चा जो 10 किलो से ऊपर का है या 1 से 1.5 साल की उम्र से ज़्यादा का है, उसको हम किसी वयस्क व्यक्ति की, जिसके अंदर सबसे पहले बच्चे के माता पिता आते हैं, हम वयस्क व्यक्ति की kidney उसके अंदर लगा करके सफलतापूर्वक गुर्दा प्रत्यारोपण कर सकते हैं और बच्चे को एक अच्छा जीवन प्रदान कर सकते हैं। ये भी सुविधा हमारे संस्थान में उपलब्ध है। अब अंत में मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि वयस्कों के अंदर जब kidney की बीमारी होती है तो उनको काफ़ी सारे परहेज बता दिए जाते हैं, जैसे कि प्रोटीन का सेवन कम करना, ज़्यादा तली भुनी चीज़ें कम खाना, क्योंकि तली भुनी चीज़ें मोटापा और हाइपरटेंशन और शुगर तीनों के लिए हानिकारक हैं। मगर बच्चों के अंदर हम इतना टाइट डाइट कंट्रोल या इतना सख्त डाइट कंट्रोल नहीं करते हैं, क्योंकि बच्चे के अंदर इतना रेस्ट्रिक्शन लगाना संभव नहीं है। उससे बच्चे में चिड़चिड़ापन आना, जो उसको लंबा इलाज चलना है kidney के लिए, उसके प्रति उसके मन में संकोच आना, दवाएं बीच में छोड़ देना, ऐसी समस्याएं काफ़ी उत्पन्न होती हैं जो कि वयस्कों में नहीं होती हैं। साथ ही साथ बच्चे की kidney की लंबी बीमारियों का इलाज करने के साथ साथ हमें बच्चे के समय समय पे टीकाकरण और बच्चे की ग्रोथ का भी साथ साथ में ध्यान रखना होता है। इसलिए बच्चों में बताए गए परहेज टोटली डिफरेंट होते हैं वयस्कों के मुकाबले। अंत में मैं आप सबसे ये कहना चाहूँगा कि अगर आपके परिवार में, आपके रिश्तेदारी में, आपके आस पड़ोस में अगर आप ऐसा कोई बच्चा देखते हैं जिसको किसी प्रकार की गुर्दे की समस्या है, बच्चे को पेशाब में कोई तकलीफ़ है, बच्चे के सारे शरीर पे सूजन आ रही है और बच्चे के परिजन ये जानते हैं कि उसको किसी बड़ी kidney की बीमारी है, तो वो अपने सबसे नज़दीक के शिशु गुर्दा रोग विशेषज्ञ से संपर्क करें और बेस्ट एवं एक्सपर्ट इलाज प्रदान करें। धन्यवाद।